दोस्तों, प्याज से हम तरह तरह के स्नैक्स बनाते हैं। आज हम बेसन से बनने वाले स्नैक onion rings की रेसिपी शेयर करेंगे। नमस्कार दोस्तों, tanu veg kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
onion rings बनाने के लिए हमने दो बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं। प्याज का छिलका अलग कर दिया है और इस तरह से स्लाइस काट कर प्याज के रिंग्स निकाल लिए हैं। बड़े बड़े रिंग्स हम onion rings बनाने के काम में लेंगे। रिंग्स के बीच का भाग है, उसको या तो खाने में काम ला सकते हैं या फिर सब्जी में ग्रेवी बनाने में काम आ सकता है।
दोस्तों, अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं, मेरी रेसिपी पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। रेसिपी को शुरू से आखिरी तक पूरा देखिएगा।
onion rings बनाने के लिए एक बड़े बर्तन में छाना हुआ बेसन लिया है। बेसन में कुछ मसाले डालेंगे। आधे चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक, आधे चम्मच लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच हींग, एक चम्मच धनिया पाउडर। इन सबको ड्राई मिक्स करना है। अब जिस कप से बेसन लिया था उसी कप से एक कप पानी डालकर एक थिक पेस्ट बना लेना है।
पानी थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे जिससे एक स्मूथ पेस्ट बन जाएगा और लंप नहीं बनेंगे। एक साथ पूरा पानी नहीं डालना है। पाँच मिनट के लिए पेस्ट को ढककर रखेंगे। चेक करेंगे पेस्ट कुछ ठीक हो गया है, थोड़ा पानी डालकर और फेंटेंगे। अब ये onion rings बनाने के लिए पेस्ट तैयार है। ये कुछ ब्रेड क्रम्स हैं। onion rings लेकर बेसन के घोल में डिप करेंगे। इस तरह से एक्स्ट्रा बेसन गिरा देंगे।
ब्रेड क्रम्स में रखकर इस तरह से कोट करेंगे। चारों तरफ से ब्रेड क्रम्स लग जाएंगे। इस तरह से onion rings बनाकर एक प्लेट में रखते जाएंगे। तलने से पहले पूरी तैयारी कर लेना है। इसके बाद एक कढ़ाई गरम करने रखेंगे जिसमें तलने के लिए तेल डाल दिया है। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा उसका तापमान चेक करेंगे। एक ड्रॉप डालकर बेसन की चेक करेंगे। एक साथ अगर राइज होती है तो टेम्परेचर ठीक है कढ़ाई का। अब इसमें onion rings एक एक करके छोड़ते जाएंगे। कुछ दूरी पर छोड़ने हैं, नहीं तो ये चिपक जाएंगे। इस तरह से एक एक रिंग तेल में डाल देंगे। कढ़ाई का तापमान मीडियम रखेंगे, मीडियम आंच पर, क्योंकि रिंग्स छोड़ने पर कढ़ाई का तापमान कम हो जाएगा, इसलिए आंच को तेज करके ही तलना है। इसके बाद तापमान कढ़ाई का कम करेंगे, आंच को धीमा कर देंगे। जब एक साइड हो जाएगा तब दूसरी तरफ भी साइड चेंज करके गोल्डन तल लेंगे। देखिए रिंग्स बनकर तैयार हो गए हैं। एक इस तरह की छलनी में निकाल कर रखेंगे जिससे एक्स्ट्रा ऑयल कढ़ाई में ही गिर जाएगा। अब एक टिश्यू लगाकर इनको एक प्लेट में रख लेंगे। प्लेटिंग करेंगे, हरी चटनी या टमाटो सॉस के साथ सर्व करेंगे।
है ना, कितना इजी क्विक स्नैक। दोस्तों, अगर रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करके अपने सुझाव दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए जिससे लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंच सके।
एक और नई रेसिपी देखेंगे कुछ खास टिप्स और ट्रिक्स के साथ। Tanu veg kitchen, thanks for watching.